Namaskaar Doston, मेरा नाम है निखिल और फ़ोन दर्शन के इस एपिसोड में मैं आपका फिर से स्वागत करता हूं। फ़ोन दर्शन के इस एपिसोड में मैं आपको ये बताऊंगा कि Xiaomi के जो फ़ोन्स हैं उनमें से एडवर्टाइजमेंट्स कैसे हटाई जा सकती हैं। जी हाँ दोस्तों, इस बात को देखकर मैं भी थोड़ा डिसअपॉइंटेड था कि मेरे फ़ोन को जिसको जिसके लिए मैंने पे किया है उस फ़ोन पर एडवर्टाइजमेंट्स आ रही हैं। तो आइए देखते हैं कि फ़ोन से एडवर्टाइजमेंट कैसे हटाई जा सकती है। अभी तक जहाँ तक मैंने नोटिस किया है, जो फ़ोन है या इसमें जो Folders हैं वहाँ पर एडवर्टाइजमेंट आ रही है और इसके अलावा जो फ़ोन का ब्राउज़र है उस फ़ोन के ब्राउज़र से एडवर्टाइजमेंट्स दिखाई जा रही हैं। तो सबसे पहले मैं आपको ये बताऊंगा कि जो फ़ोन के Folders हैं वहाँ से एडवर्टाइजमेंट्स कैसे हटाई जा सकती हैं। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर एक फोल्डर है जिसका नाम है मोर ऐप्स। इस फोल्डर पर अगर मैं टैप करता हूँ तो आप यहाँ देखेंगे कि यहाँ पर प्रमोटेड ऐप्स दिखाए जा रहे हैं। ये देखिए, ये प्रमोटेड ऐप्स, ये कुछ और नहीं बल्कि ये एडवर्टाइजमेंट्स हैं। तो इन एडवर्टाइजमेंट्स को हटाने के लिए हमको क्या करना है कि फोल्डर के नाम पर क्लिक करना है। फॉर एग्जांपल यहाँ पर ये देखिए more apps, this is the name of the folder. तो इस पर आप क्लिक कीजिए और यहाँ पर देखिए ये प्रमोटेड ऐप्स का यहाँ पर एक ऑन ऑफ स्विच है। तो इसको आप क्या कीजिए, यहाँ पर से आप इसको ऑफ कर दीजिए। अगर और अगर आप फोल्डर का नाम चेंज करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर फोल्डर का नाम चेंज भी कर सकते हैं। इसके बाद आप यहाँ पर इस बटन को दबाइए और कहीं पर भी टाइप कीजिए। अब देखिए यहाँ फोल्डर पर से एडवर्टाइजमेंट्स हट गई हैं। अब आइए देखते हैं कि ब्राउज़र से एडवर्टाइजमेंट्स कैसे हटाए जा सकते हैं। सबसे पहले आप ब्राउज़र पर जाइए। जैसे कि आप ब्राउज़र पर जा रहे हैं तो ये देखिए यहाँ पर एडवर्टाइजमेंट्स आ रही हैं। जब भी आप ब्राउज़र को ओपन करेंगे तो जो होम पेज है उस होम पेज पे ऐसी एडवर्टाइजमेंट्स आती हैं। इसके अलावा क्या होता है कि ये जो ब्राउज़र है वो आपके नोटिफिकेशन बार में, ये जो नोटिफिकेशन बार है यहाँ पर नोटिफिकेशन बार में एडवर्टाइजमेंट्स डालता रहता है। तो उसको डिसेबल करने के लिए आप अपने फ़ोन के सेटिंग्स में जाइए। सेटिंग्स में सिस्टम ऐप्स पर जाइए और सिस्टम ऐप्स में ब्राउज़र पर टैप कीजिए। एक बार आप ब्राउज़र पर गए, उसके बाद आप नोटिफिकेशंस पे जाइए और नोटिफिकेशंस को टर्न ऑफ कर दीजिए। इसके बाद होम पेज पर एडवर्टाइजमेंट्स को रोकने के लिए आप क्या कीजिए कि एडवांस पे क्लिक कीजिए। इसके बाद सेट स्टार्ट पेज जो है इस ऑप्शन पे क्लिक कीजिए और फिर यहाँ पर कस्टम सेलेक्ट कीजिए और कस्टम्स में Google dot com set कर दीजिए और ओके पर क्लिक कीजिए। इस तरह से आपका स्टार्ट पेज चेंज हो गया। और अभी जो हम लोगों ने नोटिफिकेशंस को टर्न ऑफ किया था उससे क्या होगा कि वो किसी भी तरह की एडवर्टाइजमेंट्स अभी नोटिफिकेशन बार में नहीं आएंगी। तो अभी मैं क्या करता हूँ कि मैं सब कुछ क्लोज कर देता हूँ। अब देखिए, अब मैं अब मैंने फिर से ब्राउज़र पर क्लिक किया। अब देखिए, अब एडवर्टाइजमेंट की जगह पर हमें गूगल का होम पेज दिख रहा है। इस तरह से दोस्तों आप अपने फ़ोन से जो Folders हैं वहाँ से एडवर्टाइजमेंट्स हटा सकते हैं और ब्राउज़र के होम पेज को रिप्लेस कर सकते हैं ताकि आपको अननेसेसरी एडवर्टाइजमेंट्स ना दिखें। आज के लिए इतना ही दोस्तों। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो के नीचे जो like बटन है उस like बटन को दबा दें और इसी तरह की वीडियोस को देखते रहने के लिए इस वीडियो के नीचे के रेड कलर के Subscribe बटन को दबाएं। इसी के साथ मैं इस वीडियो को समाप्त करता हूँ। आपका दिन शुभ हो।